अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने वाले हैं tamatar ki chutney और बहुत ही जल्दी बनने वाली है ये चटनी और बहुत टेस्टी है और हम इसको स्टोर भी कर सकते हैं। ramzan आने वाला है तो ये चटनी बनाकर आप स्टोर कर लें। सबसे पहले हम ले रहे हैं वन के जी टमाटर जो एकदम फ्रेश है। हम इसको वॉश करके रफली चॉप्ड कर लेंगे। एक कढ़ाई में हम तेल गरम कर रहे हैं। तेल तकरीबन चार बड़े चम्मच है और इसमें हम सौंफ, मेथी और कलौंजी ऐड कर रहे हैं और सब दोनों तीनों चीज़ें हाफ़ हाफ़ टी स्पून के करीब है। दो से तीन मिनट इसको हम ब्राउन करेंगे थोड़ी देर के लिए तेल में। इसमें दो बड़े चम्मच हम ऐड कर रहे हैं गार्लिक और इसको हम थोड़ी देर भूनेंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर को भी दो तीन मिनट हम इसको अच्छे से भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। आप चाहे तो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। हाफ़ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच बड़े वाले चम्मच से नमक मैं डाल रही हूँ। दो मिनट भून लीजिए हाई फ्लेम पर। उसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम कर कर कवर कर दीजिए। अब तकरीबन गल चुका है टमाटर, तो अब इसमें हम थोड़ा मीठा ऐड करेंगे। आप चाहें तो शक्कर भी ऐड कर दें और गुड़, या चाहें गुड़ ऐड कर दें या हाफ़ शक्कर ऐड कर दें, क्योंकि मेरा जो गुड़ है वो गांव का है तो उसका कलर थोड़ा डार्क है। ये भेली जो है काफ़ी स्टिकी है तो टूट नहीं रही थी, तो मैं इसको ऐसे ही ऐड कर दी, वो गल जाएगी। लो फ्लेम करके मैं उसमें गुड़ ऐड कर रही हूँ। अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिए। वैसे मैं छोटी साइज़ की है तो चार ऐड कर रही हूँ। अब इसको लो टू मीडियम करके ढक्कन लगा दीजिए, ये गल जाएगी, आसानी से गल जाएगी।
जो ऐसी ड्राई सूखी रहती है उसको हमारे यहाँ भेली बोलते हैं और जो लिक्विडी रहती है उसको गुड़ बोलते हैं। वो एक ही चीज़ है, बस उसको ज़्यादा पकाते हैं और भेली को एकदम से ड्राई करके फिर उसको ठंडा हो जाता है तो फिर उसको हाथ से छोटे छोटे बॉल्स बना लेते हैं। दोनों सेम ही चीज़ है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है गुड़ और भेली में। तो जब आपकी ये चटनी अभी देखिए काफ़ी इसमें पानी जैसा लग रहा है, तो मैं इसको थोड़ी देर के लिए और कवर करूँगी। और इसको अगर थोड़ा भी टमाटर खड़ा जैसा दिखे तो उसको थोड़ा सा फोड़ दें।
भेली का जो कलर है काफ़ी डार्क है तो इसलिए इसका कलर डार्क आया है। अगर आप चाहें तो हाफ़ भेली ऐड कर दें और हाफ़ शक्कर ऐड कर दें।
अब हम इस स्टेज पर फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये ठंडी चटनी ठंडी होने के बाद थोड़ी ठीक हो जाएगी। और
इसको स्टोर करने के लिए किसी भी सूखे जार में रखें और गीले ना रहे, पानी वगैरह ना लगा रहे, तब ये सही रहेगी। अगर पानी वगैरह लगेगा और गीला चम्मच यूज़ करेंगे तो उससे जल्दी ख़राब हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और इसी तरह इजी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।